Hello everyone, Lakshya YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं Haryana Special Educator Recruitment 2023 के बारे में। जैसे कि हमने पहले भी आपको वीडियो बना के बताया था कि हरियाणा में 1380 विशेष शिक्षा शिक्षकों की भर्ती का नोटिफिकेशन जल्द ही आने वाला है। अब एक और नई खबर निकल के आ रही है कि ये जो नोटिफिकेशन आएगा वो हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से आएगा। जैसा कि आप अभी तक देख रहे थे कि हरियाणा में जो भर्ती आ रही थी वो कॉन्ट्रैक्चुअल बेस पे होती थी, या तो वो एसएसए के अंडर लिए जाते थे या आईईडीएसएस के अंडर, तो उसमें हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग की कोई भूमिका नहीं होती थी। जैसे ही अब आपको हमने पिछले वीडियो में बताया था कि 1380 जो विशेष शिक्षा शिक्षकों की भर्ती का नोटिफिकेशन आएगा, ये परमानेंट टीचर की वैकेंसी का नोटिफिकेशन आएगा, ये कोई कॉन्ट्रैक्ट बेस की वैकेंसी नहीं होगी। इसीलिए अगर हम देखते हैं कि परमानेंट टीचर की जो वैकेंसी है उसका नोटिफिकेशन हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग द्वारा ही निकाला जाता है। तो ये आप सभी के लिए खुशखबरी है कि इस बात पे मोहर लग चुकी है कि जो 1380 स्पेशल एजुकेटर की वैकेंसी आनी है हरियाणा में वो परमानेंट की आएगी। चलिए देखते हैं आगे कि नोटिफिकेशन में क्या कहा गया है। जैसा कि आप ये देख रहे हो, ये कल का न्यूज़पेपर है जिसमें ये खबर आई थी कि सरकारी स्कूलों में दिव्यांग बच्चों के लिए लगेंगे 1380 विशेष शिक्षक। तो कल हमने वीडियो भी डाला था इसके ऊपर कि 1380 विशेष शिक्षक की बहुत जल्द भर्ती आने वाली है हरियाणा में। और उसके बाद ये देखिए, इसमें थोड़ा ब्लर दिख रहा होगा आपको, बट हम पढ़ के आपको एक एक चीज़ बताएंगे। हरियाणा के सरकारी स्कूलों में जल्द ही दिव्यांग विद्यार्थियों के लिए 1380 विशेष शिक्षकों की भर्ती होगी। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार प्रत्येक 10 दिव्यांग बच्चों पर एक विशेष शिक्षक का होना जरूरी है। ये बहुत पहले से सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया हुआ है कि प्रत्येक 10 बच्चों पे, जो दिव्यांग बच्चे हैं उन पे एक विशेष शिक्षक होना अनिवार्य है। राज्य दिव्यांगजन आयुक्त द्वारा परिवार पहचान पत्र के आधार पर जुटाए गए आंकड़ों के अनुसार प्रदेश में अठारह हज़ार पाँच सौ सत्तावन दिव्यांग विद्यार्थी सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हरियाणा में जो फैमिली आईडी बनी थी तो उसके आधार पे ये इन्होंने डाटा उठाया है और जो सरकारी स्कूलों में इनरोल हैं बच्चे उनका ये डाटा है कि अठारह हज़ार पाँच सौ सत्तावन बच्चे इनरोल हैं अभी भी सरकारी स्कूलों में। इसी आ, इसे आधार बनाते हुए राज्य दिव्यांगजन आयुक्त राजकुमार मक्कड़ ने सरकार से 1380 विशेष शिक्षकों की भर्ती को भर्ती की सिफारिश की है। सरकार की ओर से जल्द ही हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग को इन शिक्षकों की भर्ती के लिए लिखा जाएगा। तो जो ये हरियाणा के राज्य दिव्यांगजन आयुक्त हैं राजकुमार मक्कड़ जी, इन्होंने सरकार को बताया है कि 1380 विशेष शिक्षकों की भर्ती होनी चाहिए और जो कि परमानेंट होनी चाहिए। और इन्होंने साथ में ये भी बताया कि अब सरकार जल्द ही हरियाणा कर्मचारी आयोग को इन शिक्षकों की भर्ती के लिए पत्र लिखेगी। तो उसके बाद फिर बहुत जल्द आपको नोटिफिकेशन भी देखने को मिलेगा। और इसी के साथ इन्होंने बताया कि पक्की भर्ती होने तक दो सौ सतानवे विशेष शिक्षकों की भर्ती, ये भी आप सभी जानते हैं, हमने पहले भी काफ़ी बार बताया हुआ कि हरियाणा में जो दो सौ सतानवे विशेष शिक्षकों की भर्ती का प्रोसीजर चल रहा है, तो उनके लिए कि जब तक ये परमानेंट वैकेंसी नहीं फिल हो जाती तो तब तक ये दो सौ सतानवे जो विशेष शिक्षकों की भर्ती है इसको ये पूर्ण करेंगे। पक्की भर्ती होने तक शिक्षा परियोजना परिषद की ओर से दो सौ सतानवे विशेष शिक्षकों की भर्ती की जाएगी। अनुबंध आधार पर विशेष शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया अंतिम चरण में है और जल्द ही इन्हें स्कूलों में ज्वाइनिंग दी जाएगी। ये अंतिम चरण में है क्योंकि इनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो चुका है, उसके बाद करेक्शन भी हो चुकी है सब, तो अंतिम अब प्रक्रिया चल रही है और बहुत जल्द इनको ज्वाइनिंग देने की बात कही गई है। बट मुझे लगता है अभी भी थोड़ा टाइम और लगेगा इनमें, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं जो डिपार्टमेंटल हैं, तो वो प्रोसीजर अभी भी हो रहा है और इनको आने में अभी भी समय लगेगा ज्वाइनिंग देने में। तो ये सभी के लिए खुशखबरी है कि तेरह सौ अस्सी विशेष शिक्षकों की परमानेंट वैकेंसी आने वाली है बहुत जल्द हरियाणा में। और जो भी साथी विशेष शिक्षक बनना चाहते हैं और तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए एक ये सुनहरा अवसर है हरियाणा में टीचर बनने का। और मुझे नहीं लगता कि अभी इतना कंपटीशन है हरियाणा में, क्योंकि बहुत कम ऐसे लोग हैं जिन्होंने विशेष शिक्षक में डिग्री या डिप्लोमा किया हुआ है। तो उन सभी के लिए एक सुनहरा अवसर है, क्योंकि थोड़ा सा कंपटीशन उनको मिलेगा इस फील्ड में और टीचर बनने के लिए उनके पास बहुत बड़ा मौका है ये। तो ऐसी और भी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप सभी हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, साथ में शेयर भी करें। Thank you.